खिलाई नहीं, सुगाई और लक्षमन जीवित हो गए, तो कोई तो है दम भाई, ऐसा तो नहीं है, सुगने मात्र से वो जीवित हो गए, हम तो ये महाभारत की कहानी देखते हैं, युद्ध चला है, और आप जानते हैं भयंकर युद्ध चला है, भारत के पिछले हजारों स काल के इतिहास में सबसे भयंकर युद्ध हुआ है तो महा भारत का युद्ध हुआ है जिसमें थोड़े बहुत नहीं लाखों लोग मारे गए लेकिन उस युद्ध में बार बार हमें ये पता चलता है कि सबेरे से शाम तक युद्ध होता है रात को सभी पालों के वैद्य अ ऐसी कौन सी चिकितसा पद्धिती दुनिया में है जो बारे घंटे में आदमी को लड़ने के लिए तैयार कर दे और महा भारत की ऐसी एक नहीं सेक्ड़ों कहानियां उसमें से तो एक कहानी में बताता हूँ कौरवों की कहानी जानते हो सौ थे एक माता के सौ पुत्र कैसे ह गए और अदमत बात जो समझने की है वो सौ के सौ सभी पुत्र एक जैसे मूचाई में एक जैसे चोड़ाई में एक जैसे लंबाई सब की बराबर हातों की लंबाई बराबर शरीर सब का एक जैसा चेहरा सब का एक जैसा बड़ा मुश्किल पहचानना तो ये तो भाई हो तभी संभव है वरना कैसे संभव है अभी तो हम प्राकरतिक तरीके से जानते हैं कि दो ट्विंस भी पैदा हो जाएं तो एक जैसे नहीं होते लेकिन कौरव तो सबके सब एक जैसे तो शायद उस समय कोई बड़े महां चिकिदसक रहे हो जिनोंने गांदारी के रक्त मैंसे कुछ निकाल कर क्लोन कर दिया हो या उनके गर्भाशे से कुछ निकाल कर क्लोन किया हो उसमें से ये कौरव पहिदा हुए हो तो ये आदमियों पर प्रयोग 5000 साल पहले हुआ तो कोई तो दम होगा इसमें हमारे शुशुरुत सहिता को आप जानते ही हैं आप मैंसे शायद किसी ने पढ़ा होगा नहीं पढ़ा तो जरूर पढ़िए शुशुरुत सहिता मैं बहुत साल से पढ़ता रहता हूँ हला कि मेरा विशह तो Electronics है लेकिन मुझे इसमें इंटरेस्ट है जब जब मैं सुशुरुत सहिता पढ़ता हूँ micro level पे जब जाओ तो इतने तरह के उपकरणों के वरणन उसमें है इतने तरह के उपकरणों के वरणन है सरजरी करने के लिए क्या अश्यर होता है अगर सुश्रुत सहिता से एके पुक्मरण को निकाल कर लिस्ट बना दी जाए तो आज के आधुनिक सरजरी में जितने उपकरण है उससे कम नहीं है और उन उपकरणों को बनाने के लिए जो इस्तेमाल होने वाला मेटल है फॉलाद कहिए वो सिर्फ आईरन नहीं है ऐसा मेटल इस्तेमाल है जिसमें साथ धातुएं है ताकि उसमें जंग न लगे और आज के जितने भी अच्छे से अच्छे सरजरी के उपकरण भारत में है सभी में जंग लगती है लेकिन शुश्रुत के उपकरणों में जंग नहीं है तो इतने तरह के उपकरण उस जमाने में बनते थे शुश्रुत का समय तो कोई आज का नहीं है कम से कम साड़े तीन हजार साल का है उस समय अगर ऐसे उपकरण बनते थे कोई तो दम होगा इस देश की चिकित्सा विवस्ता में, ऐसे तो नहीं है जब यूरोप में और अमेरिका में शरीर की नस काट कर रक्त बहादो यही चिकित्सा है उस समें इस देश में शुष्च्जुरूत की राइनोप्लास्टी रही आपको मालूम है राइनोप्लास्टी भारत ने दुनिया को सिखाया है और राइनोप्लास्टी के भारत में एक हजार पाँच सो से जादा केंद्र थे अंग्रेजों की इस्ट इंडिया कमपनी के आने के पहले तक उनके इस्थान और पूरे वरणन मेरे पास है और अंग्रेजों के दस्थावेज में से निकाले हुआ है बारत में सबसे बड़ा राइनोप्लास्टी का केंद्र था कांगड़ा कांगड़ा कहा है शिमला के आगे हिमाचल में और कांगड़ा और उसके आसपास में साथ सो केंद्र थे जो राइनोप्लास्टी सिखाते थे दक्षुन में जबरजस्त केंदर थे राइनोप्लास्टी के मैसूर स्टेट है ना मैसूर स्टेट में डेड़ सो से जादा केंदर थे आज से दो सो साल पहले एक पुरानी कहानी है जो दस्तावेजी है कलपना की नहीं है एक अंग्रेज अधिकारी था करनल कूट वो हैदर अली से लड़ा हैदर अली ने उसको परास्त किया परास्त करने के बाद उसकी नाक काट दिया क्योंकि हमारे राजा ज्यादा से ज्यादा यही करते थे गला नहीं काटते थे नाक काट दिया, कान काट दिया क्यों? क्योंकि नाक कटना ही बहुत बड़ी बदनामी होती थी तो नाक काट दिया उसका कटी हुई नाक लेके वो भागा करनल कूट, वो खुद अपनी डायरी में लिख रहा है कि जब मैं युद्ध में हार गया हैदर अली ने मुझे नाक काट दी हाथ में लेकर में भागा और हैदर अली की सीमा खतम हुई मैसूर राजी की, तो बेलगाम नाम का एक गाउं आया, वहाँ पर एक वैद्ध ने मेरी सरजरी की 21 दिन मुझे अपने घर में रखा सरजरी करके लेपन लगाया मेरी नाक जोड़ दिया और आज मैं पारलेमेंट के सामने कह रहा हूँ कि भारत के वैद्धियों को इतना ग्यान है वो ये सब कर सकते हैं इसलिए हमें भारत में अपने लोगों को बेज कर ये विद्या सीखनी चाये ये उसका भाषण है हाउस अफ कॉमन्स तो करनल कूट के इस भाषण को सुनने के बाद अंग्रेजी सरकार ने तै किया चलो कुछ लोगों को बेजो तो अंग्रेज आये उन्होंने यहां सरजरी सीखना शुरू किया और जो अंग्रेजोंने सरजरी सीखा है वो लिख रहे हैं कि जो जातिया भारत में सरजरी में मास्टर थी वो सब नाई थे नाई समझते हैं बाल काटने वाले ये सब सरजन थे 200 साल पहले हाँ सब सरजन थे 200 साल अब जड़ा सोचो कि नाई अगर सरजन रहे हो तो वो पिछली जाती कैसे हुई अंग्रेजोंने उनको 1881 के सरवे में पिछली जाती गोशित किया उसके पहले इस देश में नाई कभी भी पिछली जाती में नहीं थे 1881 में सेंसस हुआ सब से पहला और आज तक वो चल रहा हर दस साल में होता है जन संख्या का गणना अंग्रेजोंने पहली गणना में नाईयों को पिछला वर्ग में डाल दिया और एक अंग्रेज कहता है कि ये अच्छा ही है क्योंकि ये विद्या में इतने उचे हैं अगर इनको नीचे नहीं लाओगे ये गुलामी कभी सुईकार नहीं करेंगे और आज हमारी सरकार भी उनको पिछला ही कहते है उनके हाथ में इतना हुनर है उंग्लियों में इतनी फ्लक्सिबिलिटी है वो आप देखते हैं बाल काटते समय वो गरदन भी काट सकते सोचो ना और इतनी सफाई से उस तरह चलाते हैं उसी उस तरह से वो किसी ट्यूमर को भी काट के निकाल सकते ये सब बहुत बड़े सरजन रहे और आज से 200 साल पहले के दस्तावेज बताते हैं कि कांगडा और उसके आसपास कुर्ग और उसके आसपास मैसूर और उसके आसपास जितने सरजरी सिखाने वाले केंद्र थे उन सब के आचारे नाई ही थे जाती हो ये सब सरजन थे और इन्होंने जो सरजरी सिखाई है वो हिंदुस्तान के गाउं गाउं फैलाई फिर अंग्रेजों ने क्या किया ये जो सरजरी सिखाने वाले केंद्र थे इन सब को गैर कानूनी गोशित कर दिया एक कानून बनाया जिसका दुर्भागे से नाम है इंडियन एजुकेशन एक्ट उसमें इंडियन कुछ भी नहीं है नाम उसका इंडियन एजुकेशन है उस कानून में उन्होंने ये तै कि भारतिय विद्याओं को लिखाने वाले जितने भी केंद्र हैं वो सब गैर कानूने तो उन पे ताले डलवाए गए नहीं डाले तो मरवाया गया उनको आग लगवाई गई कितने लोगों को जिंदा जला दिया वो कहानी सुने तो आपकी आँखों से आँसू निकला है ये अत्याचार सौ साल हुआ उसमें ये विद्या खतम हो गई और फिर बेइमान अंग्रेजों ने क्या किया कि यहां से सरजरी सीखा और उनके अपने रिकार्ड्स में वो सब है हिंदुस्तान को ये बताया कि देखो हम तुमें वापस सिखा रहे और यहां से सरजरी सीख कर जो डॉक्टर बने लंदन में उन्होंने फैलो अफ दो रॉयल सुसाइटी की स्थापना की जिसमें डिगरी लेने के लिए आज हमारे डॉक्टर जा रहा है और उस प्रमान पत्र को लाके दरवाजे पर बड़ा टांगते हैं मैं देखो FRS उसमें शहिद लगा के चाटो तो विटेमिन सी भी न मिले ये इस्तुती है इतना उलट गया सब कुछ सरजरी में ये था मेडिसिन में इससे अदबुत था भारत और मेडिसिन में अदबुत होने का कारण है बिशेश किसम की दवाएं यहां पर हैं ऐसी ऐसी अदबुत दवाएं हैं जो आप कल्पना नहीं करें काम ना करें आपकी कल्पना मैं आज भी ऐसे बहुत वेद्दियों को जानता हूँ जिनके पास कोई formal education नहीं है जो school college में भी नहीं गए हैं आपकी नाड़ी अगर पकड़ ली तो बता देंगे साथ साल सोरी साथ दिन पहले से क्या क्या खा रहे हैं आप और ज्यादा दूर नहीं है इसी जैपुर शहर मे इसी जैपुर शहर में उनका कोई formal education नहीं है वो सिर्फ नारी पकड़ते हैं मैं गया हूँ दो बार वो साथ दिन पहले का मुझे बता दिया पिछले रविवार को ये खाया सुमवार को ये खाया मंगल को ये खाया बुद्ध को ये खाया ये भाई कौन सा विज्यान है ये कर लेना कि आपको यही है और वही निकले ये तो कुछ अद्बुत है ये कोई सामन निविद्या नहीं है भाई मैंने ऐसे तमाम वैद्धियों को देखा है जो नाड़ी पकड़के बताते हैं कि आपको ट्यूमर है गरबाशे में हैं यहां है यहां है और हम जब आदुनिक चिकितसा शास्तर में परिक्षण कराते हैं वही निकलता है एक वैद्धितों मैंने ऐसे भी देखे हैं केरल में कोटक कला में वो साइज बता देते हैं इस साइज का है नाड़ी पकड़ी और बता दिया इस साइज का है और वही निकलता है इसका माने इस भारतिये विद्य हमें कोई दम है और वो दम अगर हमको दिखाई दे जाए तो आत्म विश्वास हमारा लोट आएगा और हमारी हीन भावना कुछ कम हो जाएगी और हीन भावना कम हो जाए तो हम शायद दुनिया जीत लेंगे